नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं विवेक औदिच्य आप सभी बच्चा पार्टी का स्वागत करता हूं आपके अपने प्लेटफॉर्म Teachers Express पर। Teachers Express एक सफर मंजिल की ओर। तो दोस्तों, जैसा कि आप हमारी स्क्रीन पर देख रहे हैं, उम्मीद करते हैं आपने थंबनेल को देखकर ही वीडियो को क्लिक किया होगा। ctet दिसंबर 2022 में होना तय है, यानी कि अभी आपके पास चार महीने पूरे हैं। तो इन चार महीनों में क्या स्ट्रेटजी होने वाली है, आखिर Syllabus क्या है? किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लिए अगर आपके पास Syllabus है और उस Syllabus ओरिएंटेड पढ़ते हो, और ctet तो भाई सीबीएसई तो एक ऐसा आयोग है, अपने ctet अपने Syllabus से बाहर एक क्वेश्चन नहीं देता है। तो आप Syllabus पढ़ें, देखें Syllabus में क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है और कहां से पढ़ना है। इन सभी के बारे में इस वीडियो के अंतर्गत मैं आप सभी लोगों को बताने वाला हूं। साथ ही साथ यह भी बताने वाला हूं कि पीडीएफ्स कहां से मिलेंगी। तो आइए बने रहते हैं संपूर्ण रणनीति के साथ। तो दोस्तों, मैं बात करूं आप सभी लोगों से ctet के Syllabus को लेकर के मोटा मोटा। ctet में दोस्तों डेढ़ सौ क्वेश्चन आपके सामने होते हैं, डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको सॉल्व करने होंगे, जिसके लिए भरपूर समय आपके पास होगा। डेढ़ सौ क्वेश्चन आपके पास होंगे, पांच विषय होंगे। विषय आपका कौन सा होगा? चाइल्ड डेवलपमेंट यानी कि सीडीपी, एनवायरमेंटल स्टडीज यानी कि ईवीएस, मैथ। दो लैंग्वेज होंगी, लैंग्वेज फर्स्ट के नाम से एक को जानेंगे, एक को लैंग्वेज सेकंड के नाम से जानेंगे। लैंग्वेज फर्स्ट में आप लोग मोस्टली हिंदी चूज करते हो और लैंग्वेज सेकंड में आप लोग हिंदी, संस्कृत या इंग्लिश सेलेक्ट करते हो। आइए अब बात करते हैं प्रकृति कैसी होती, क्वेश्चन का टाइप किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो दोस्तों यार मैं बात करूं आप सभी लोगों से सीडीपी को लेकर के, तो सीडीपी में पंद्रह नंबर, पंद्रह क्वेश्चंस आपके आएंगे। कौन से? Pedagogy based. Pedagogy का मतलब दोस्तों होता है कि शिक्षण शास्त्र आपके व्यवहारिक तरीके से आपसे पूछा जाएगा कि कोई बालक है, अगर आपकी कक्षा में कोई बालक समस्यात्मक बालक आ गया है तो या समस्या या व्यवधान उत्पन्न कर रहा है, तो आप उस बालक को किस तरीके से हैंडल करेंगे, किस तरीके से आप उसको समझाएंगे। चार ऑप्शन दिए होंगे। इसे इस तरीके के प्रकृति के अगर प्रश्न हैं तो पैडागोजी की श्रेणी में आते हैं, यानी शिक्षण शास्त्र की श्रेणी में आते हैं। उसे कहते हैं व्यवहारिक समझ पर आधारित प्रश्न। तो पंद्रह नंबर के कहां आएंगे दोस्तों? पंद्रह नंबर के आपके दोस्तों आएंगे इसमें सीडीपी में, पंद्रह नंबर के आपके ईवीएस में, पंद्रह नंबर के आपके संस्कृत या इंग्लिश में, पंद्रह नंबर के आपके मैथ में और पंद्रह नंबर के आपके किसमें? हिंदी में। तो अगर हम बात करें पांच विषय हैं तो पंद्रह नंबर के पर विषय में है तो पचहत्तर नंबर की आपकी पैडागोजी आ जाएगी। अरे वाह, पैडागोजी, मात्र पैडागोजी, जिसमें आपको रट्टाफिकेशन लगाना नहीं, कोई सूत्र नहीं याद करने, कोई भी नियम नहीं याद करने, कोई भी सिद्धांत नहीं याद करने, और आपके मिलेंगे आपको पचहत्तर नंबर। तो दोस्तों इसको कैसे कवर करना है अभी मैं इसी वीडियो में बताऊंगा।
अब बात करते हैं कंटेंट को लेकर के। तो सीडीपी में दोस्तों कंटेंट आएगा 15 नंबर का। जैसे कि मैं बता दूं आपको, जीन पियाजे की थ्योरी, जैसे आपकी लॉरेंस कोहलबर्ग की थ्योरी, जैसे कि आपकी वाइगोत्स्की की थ्योरी, जैसे कि आपकी अपसारी और अभिसारी चिंतन, जैसे कि आपका चिंतन समस्या समाधान पे टॉपिक, अधिगम अक्षमता पे टॉपिक, इस तरीके के छोटे-छोटे टॉपिक होते हैं, उनको आपको पढ़ना होगा। अब दोस्तों यहां पर बात करते हैं, यहां पर आपको थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ की एनसीईआरटी पढ़नी होगी, जो कि बहुत आसान होती है। उसमें प्रश्न इस तरीके से पूछा जाता है कि बीवर पक्षी अपना घोंसला कहां बनाता है, कैसे बनाता है, रेशम का कीड़ा अपनी मादा को क्यों पस, क्यों दूर से देख प-, सूंघ लेता है, जान लेता है कहां पे है, या घटपर्णी पौधा के बारे में। तो यानी कि जो छह थीम होती हैं ईवीएस में, पानी, यात्रा, आवास, भोजन, हम चीजें कैसे बनाते हैं, परिवार और मित्र, इसी से क्वेश्चन बनेंगे यहां पर जो, जो कि आएंगे 15 नंबर के। तो ये 15 नंबर पूरे के पूरे मैं खुद आपको पढ़ा करके कवर कराऊंगा। अगर आपको अभी पढ़ना है तो दोस्तों प्लेलिस्ट में जाओ, वीडियो पुरानी बन-, बनी है, आप देख लो जाकर के। लेकिन रिवाइज्ड सिलेबस में पूरा का पूरा सिलेबस दोबारा से पढ़ाऊंगा Teachers Express प्लेटफॉर्म, इसी प्लेटफॉर्म पर, तो आप डे बाय डे पढ़ेंगे। अब बात करते हैं संस्कृत को लेकर के। पहले मैथ पे बात करते हैं, फिर संस्कृत पे आते हैं। मैथ और संस्कृत दो ऐसे विषय हैं आप लोगों के लिए जिसमें तुम्हें लगता है कि मैंने सर बायो ले रखी थी, मैंने सर आर्ट ले रखी थी, सर मैथ कैसे पढ़ें, सर मैथ नाम आते ही एक तरीके से रोमटे खड़े हो जाते, सर मैथ है, हाय कैसे लगेगी। आइए बताते हैं दोस्तों, 15 नंबर की तो पेडागोजी, 30 में पन-, 30 नंबर की टोटल मैथ, जिसमें 15 नंबर की पेडागोजी, जिसमें यह पूछा जाएगा एक बच्चा है जो अपनी मां, मम्मी के माथे पर लगी बिंदी को गोल देख रहा है, तो वो बेन हिले के कौन से स्तर में है, तो वो हम आपको पढ़ा देंगे स्तर कौन से स्तर में है। या ऐसे पूछ लिया जाएगा, एल्पस थ्योरी पूछ ली जाएगी तुमसे, यानी कि आपको पेडागोजी वेस्ट पढ़ना है। ये रहा आपका 15 नंबर का, यानी कि न्यूमेरिकल तुमको x square plus y square इस तरीके से तामझाम नहीं करना है। 15 नंबर आपके पक्के हो गए। अब ये 15 नंबर जो है इसमें तो भाई खेल होगा, इसमें न्यूमेरिकल आएंगे। अब जो न्यूमेरिकल आएंगे इनको सॉल्व कैसे करना है, इसके लिए आपको दोस्तों डिवाइड कर लेने हैं टॉपिक कि कौन सा टॉपिक मोस्ट प्रोबेबली हमसे पूछा जा रहा है। तो हमसे नंबर सिस्टम दबा के पूछा जाता है, नहीं 10 नंबर का, 15 नंबर में से 10 नंबर का नंबर सिस्टम पूछा जाता है। एक बात बताओ बच्चा, तुम कक्षा 1 से लेकर के ग्रेजुएशन में कर ली तुमने, तुमने बीटीसी डीएलएड कर लिया, यानी कि तुम इतना ज्यादा वेल एजुकेटेड होने के बाद क्या तुमसे कहा जाए तुम चार महीने में एक चैप्टर तुमको पढ़ना है जो दस नंबर तुम्हारे कवर कराएगा, क्या तुम उसको पढ़ नहीं सकते हो? और यह भी कहा जाए विवेक सर या विवेक सर की कोई टीम मेंबर पढ़ाएगा, क्या तुम उसको नहीं पढ़ सकते हो? पढ़ सकते हो ना। तो दस नंबर यहां से कवर, मैं कह रहा हूं पांच नंबर तुम्हारी मैथ वीक, वीक है, पांच नंबर छोड़ दो, दस और पांच पंद्रह नंबर यहां से आपके कवर हो गए। अब आते हैं संस्कृत पे। संस्कृत की पैडागोजी भैया टफ होती है। बोले सर कैसे टफ होती है? पैडागोजी टफ नहीं होती है, पैडागोजी हिंदी और संस्कृत की भाषा है, हिंदी भी और इंग्लिश भी और संस्कृत भी। तो पैडागोजी सबकी बराबर, अंतर बच्चा इतना है कि संस्कृत का क्वेश्चन संस्कृत में लिख के आता है और जो कि तुम्हें पता नहीं चल पाता, उसका अर्थ निकाल नहीं पाते हो, इसलिए तुम्हें टफ लगती। उसके लिए हमारे पास ट्रिक है। क्या ट्रिक है कि पॉजिटिव निगेटिव टैग वर्ड तुमको बता देंगे कि ये प्रश्न, ये अगर ऑप्शन में दिख जाए तो तुम्हारा आंसर सही, ये ऑप्शन में दिख जाए तो तुम्हारा ये आंसर नहीं सही। ऐसे तुमको सौ शब्द रटा देंगे, तुम्हारी पैडागोजी यहां पे कवर हो जाएगी बच्चा। ठीक, संस्कृत की पैडागोजी की पूरी जिम्मेदारी हम पे छोड़ दो। अब आते हैं यहां पर कि पंद्रह नंबर का कंटेंट क्या आता है। क्या पूछा जाता है महाशय सूत्रों की संख्या कितनी है? ना भाई ना, इसमें बच्चा होता है सात और आठ, सात नंबर का गद्य और आठ नंबर का पद्य, या सात का पद्य आठ का गद्य। पद्य में क्या होता है दोस्तों, तीन क्वेश्चन होते हैं पद्य से, डायरेक्ट पद्य से क्वेश्चन होंगे और तीन गद्य से होंगे, यानी कि छह क्वेश्चन आपके पैराग्राफ से ही आ जाते हैं। और एक बात बताओ बच्चा, भाषा कोई लिखी हो, क्या तुम बिल्कुल लाइन टू लाइन पढ़ के नहीं निकाल सकते क्वेश्चन? निकाल सकते हो ना। अब बचा क्या, बचे तुम्हारे नौ नंबर का। नौ नंबर में तुम्हें संधि पढ़नी है, समास पढ़ना है, शब्द रूप पढ़ने हैं, प्रत्यय पढ़ने हैं, और ये हम पढ़ाएंगे तुम्हें। तो इसका मतलब आपका क्या, ये पोर्शन भी कवर हुआ। अब आते हैं हिंदी पर। हिंदी पे दोस्तों यदि मैं बात करूं आप सभी लोगों से, हिंदी की पैडागोजी सबसे आसान, ग्रहणात्मक कौशल, अभिव्यक्तात्मक कौशल, भाषा कौशल और अभि विकास कौशल, दुनिया भर के सब पढ़ डाले, आपकी हिंदी की पैडागोजी पंद्रह नंबर चाप के पंद्रह में पंद्रह कर दोगे। अब आया यहां पे व्याकरण। क्या सर रस छंद अलंकार सब पढ़ने हैं? क्या सर पर्यायवाची मुहावरे सब कुछ पढ़ना है? ना भाई ना। सात नंबर का पद्य, आठ नंबर का गद्य, तीन के प्रश्न गद्य से डायरेक्ट क्वेश्चन तीन के और तीन के पद्य, छह क्वेश्चन हो गए बच्चे, नौ क्वेश्चन। उसमें संधि पढ़ लो, समास पढ़ लो, मुहावरे पढ़ लो, पर्यायवाची, विलोम, बस तुम्हारा सिलेबस इस तरीके से होगा। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको चैनल के माध्यम से एक ट्रिकी वीडियो, एक थ्योरी की वीडियो पर डे अपलोड की जाएगी थ्योरी। मैं दोस्तों हमेशा याद रखता हूं कि पी बाई क्यू करना अलग है और थ्योरी पढ़ना अलग है। तो एक थ्योरी की वीडियो बहुत ज्यादा नहीं खींच के, बहुत ज्यादा पांच मिनट से बीस मिनट की मैक्सिमम होगी। इस थ्योरी में आपका कवर कराया जाएगा कंटेंट पांच मिनट से बीस मिनट की, और पर थ्योरी में पेपर से ओरिएंटेड, एग्जाम ओरिएंटेड कराई जाएगी। दिन में आपको ऐसा समझ लो कि दिन में तुम्हारी कोई बीमारी चल रही है और तुम्हें उसका इलाज कराना, एक गोली शाम को आकर के सोने से पहले खा लेनी है। ऐसे आपको पढ़ो, चार महीने बाद उस इलाज, ctet रूपी इलाज तुम्हारा हो जाएगा। एक सौ बीस प्लस अंक आएंगे तुम्हारे, तुम बिल्कुल स्वस्थ हो जाओगे। ctet रूपी बीमारी तुम्हारी जिंदगी में दोबारा नहीं रह जाएगी। इसको एक खुराक के रूप में ले लो, एक खुराक के रूप में, ये आपकी खुराक हो गई। दूसरी खुराक आपकी लगेगी सात, डेली सात बजे से नौ बजे तक। इस खुराक में दोस्तों आपको क्या मिलेगा, जो यहां कंटेंट आप पढ़ोगे इसकी कराई जाएगी P by Q, previous year question paper. तेईस पेपर हुए हैं सोलह दिसंबर से तेरह जनवरी के बीच में, सोलह दिसंबर से लेकर के तेरह जनवरी के बीच में हुए हैं दोस्तों, क्या आपके हुए हैं तेईस पेपर, तो वो कराए जाएंगे। ग्यारह जनवरी दो हज़ार ग्यारह से लेकर के दो हज़ार बीस तक दोस्तों हुए हैं आपके बारह पेपर, वो कराए जाएंगे। तेईस और बारह आपके तैंतीस और दो पैंतीस आपके करा दिए जाएंगे P, P by Q solve paper. और साथ ही साथ फिर हम लोग चलेंगे, जब तुम लोग इतना पढ़ चुके होगे ना, फिर तो खुद ही मास्टर बन जाओगे, फिर तुम जिंदाबाद, ऐसा सोच लो। उसके बाद हम प्रैक्टिस सेट, हम एप्स लॉन्च कर देंगे आपके लिए, आप वहां पर मॉक टेस्ट दिया करना, आप अपना स्कोर कार्ड देखा करना और प्रफुल्लित हुआ करना। बारह सौ जो तुमने इन्वेस्टमेंट किया है ctet का फॉर्म भरने में, वो तुम्हारे लिए जिंदाबाद होंगे। तुम डट के आओगे कि विवेक सर की क्लास से पढ़ा था, ये क्वेश्चन विवेक सर की क्लास से, ये क्वेश्चन विवेक सर की क्लास से। तो दोस्तों अगर स्ट्रेटजी पसंद आई हो, अगर हमारे साथ आप तैयारी करना चाहते हो, अगर आप लैडर बाय लैडर, सीढ़ी बाय सीढ़ी, आप स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ना चाहते हैं और एक सौ बीस का आंकड़ा हासिल करना चाहते हैं, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि दोस्तों यही आपको आपकी मंजिल तक लेके जाएगा। अभी मैं आपको बताऊंगा कि कई सारे अनेकों अनेक बच्चे, लगभग दस हजार बच्चा इस प्लेटफॉर्म से ctet अच्छे नंबरों से पास कर चुका है। अब आपकी बारी। Thank you class, जय हिंद क्लास। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।